प्यारे बच्चों, नमस्कार। मैं सुभाष चंद्रा, पीजीटी भूगोल, आज आप लोगों के साथ भारतीय कृषि, जो कि इस किताब के चौथे पाठ से संबंधित है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। बच्चों, खेती शब्द से आप लोग बहुत हद तक परिचित होंगे। खेती वह साधन है जो विभिन्न जीवों का आधार है। बच्चों, खेती के बारे में कहा गया है कि खेती एक ऐसा व्यवसाय है जो स्वास्थ्यवर्धक, उपयोगी एवं गर्वपूर्ण रोजगार है। यह एक ऐसा रोजगार है जिसमें काम कर कोई भी व्यक्ति अपने आप को हीन भावना से ग्रसित नहीं पाता है, बल्कि हमारे देश के नीति निर्धारक आए दिन समय-समय पर किसानों के मनोबल को बढ़ाने के लिए उन्हें अन्नदाता जैसे अलंकार से नवाजते हैं। सभी लोग इस व्यवसाय को इज्जत के दृष्टिकोण से देखते हैं। बच्चों, आप सभी ने अपने घरों में विभिन्न प्रकार के अनाजों को देखा होगा, उससे परिचित भी होंगे। आज हम लोग इन्हीं सब अनाजों के बारे में पढ़ेंगे कि वे कहाँ होते हैं, किस प्रकार होते हैं, किन परिस्थितियों में होते हैं और किन-किन क्षेत्रों में उगाए जाते हैं। इस पाठ में हम लोग भारतीय कृषि की विभिन्न विशेषताओं एवं संबंधित समस्याओं का भी अध्ययन करेंगे। बच्चों, भारतीय कृषि के बारे में कहा जाता है कि कृषि इस देश की सबसे मुख्य आर्थिक व्यवसाय है। जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का स्थान दूसरा है, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से इसका स्थान सातवां है एवं अनाजों के उत्पादन के दृष्टिकोण से इसका स्थान दूसरा है। इसी से पता चलता है कि कृषि इस देश की मिट्टी में रची बसी है। बच्चों, आपको पता होगा कि कृषि से बहुत सारे ऐसे उत्पाद उत्पादित किए जाते हैं जो कई उद्योगों को कच्चा माल प्रदान करता है और यही उद्योग कई लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार उपलब्ध करवाता है। भारत में कृषि के अंतर्गत इस देश की लगभग चौंसठ प्रतिशत आबादी लगी हुई है एवं 14 लाख वर्ग किलोमीटर भूमि कृषि के अंतर्गत है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारत स्थलाकृतिक रूप से, जलवायुविक रूप से काफ़ी विविधता लिए हुए है। इस कारण भारत में लगभग सभी प्रकार के फसल बोए जाते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारतीय कृषि में भौतिक वातावरण, प्रौद्योगिकी एवं सामाजिक आर्थिक आधार पर काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलता है। भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में, राज्यों में अलग-अलग प्रकार के कृषि देखने को मिलता है, जैसे प्राचीन जीवन निर्वाह कृषि, गहन जीवन निर्वाह कृषि एवं वाणिज्यिक कृषि। प्राचीन जीवन निर्वाह कृषि की विशेषताओं के बारे में हम लोग जानेंगे। प्राचीन जीवन निर्वाह कृषि, जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि यह एक बहुत ही पुरानी पद्धति है जो आज भी चली आ रही है। हालांकि कृषि के इस पद्धति को वर्तमान सरकारों के द्वारा हतोत्साहित किया जाता है, फिर भी भारत के कुछ क्षेत्रों में आज भी जारी है, प्रचलित है।
प्राचीन जीवन निर्वाह कृषि का दूसरा नाम स्थानांतरित कृषि है। नाम से स्पष्ट है कि इस प्रकार की कृषि की भूमि में परिवर्तन होते रहता है, इसीलिए इसे स्थानांतरित कृषि कहा जाता है। इस प्रकार की कृषि को कर्तन एवं दहन प्रणाली की कृषि भी कहा जाता है। इस प्रकार की कृषि के अंतर्गत किसान जंगल के एक छोटे से भूमि को काटकर या जलाकर साफ करता है एवं उस पर दो तीन वर्ष कृषि करता है। जब भूमि की उर्वरा शक्ति समाप्त हो जाती है, तब किसान पुनः जंगल को काटकर एवं जलाकर नई भूमि को कृषि में परिवर्तित करता है। इस प्रकार के कृषि के अंतर्गत प्रयोग में आने वाले औजार काफ़ी पुराने एवं साधारण होते हैं। स्थानांतरित कृषि के अंतर्गत रासायनिक खादों एवं व्यवस्थित सिंचाई का अभाव होता है। इस कृषि के अंतर्गत उत्पादन एवं उत्पादकता काफ़ी कम होता है। प्रायः इस प्रकार की कृषि पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में की जाती है। इस प्रकार की कृषि के अंतर्गत प्रायः आदिवासी लोग संलग्न हैं। इस कृषि का मुख्य उद्देश्य स्वयं तथा अपने एवं अपने परिवार का लालन पालन करना होता है। किसानों में पूंजी एवं वैज्ञानिकता का अभाव देखा जाता है। भारत के अलग अलग क्षेत्रों में स्थानांतरित कृषि को अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे उत्तर पूर्वी राज्यों में झूम कृषि, छत्तीसगढ़ में दीपा, मध्य प्रदेश में बीवर एवं दहिया, उड़ीसा में कोमान एवं भींगा, पश्चिमी घाट में कुमारी, राजस्थान में वालरे, हिमालय क्षेत्र में खील एवं झारखंड में कुरवा के नाम से जाना जाता है। बच्चों, स्थानांतरित कृषि का प्रयोग विश्व के अलग अलग देशों में भी देखा जाता है एवं अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे मैक्सिको एवं मध्य अमेरिका में इसे मिल्पा, वेनेजुएला में कोनको, ब्राज़ील में रोका, इंडोनेशिया में लादांग एवं वियतनाम में रे के नाम से जाना जाता है। बच्चों, अब हम कृषि पद्धति का दूसरा रूप देखेंगे जो गहन जीवन निर्वाह कृषि से संबंधित है। गहन जीवन निर्वाह कृषि किसे कहते हैं, इस बारे में हम लोग जानेंगे। जब खेती बड़े भूभाग पर और सघन आबादी वाले क्षेत्रों में की जाती है तो उसे गहन जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। इस प्रकार की कृषि में जैव रासायनिक निवेशों और सिंचाई का अत्यधिक इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार की कृषि में सबसे बड़ी समस्या पीढ़ी दर पीढ़ी जोतों का विभाजन होना है, जिससे जोतों का आकार छोटा होता चला जाता है। रासायनिक खादों एवं मशीनों का प्रयोग बहुत सीमित होता है। इस प्रकार की कृषि के अंतर्गत कुल उत्पादन तो अधिक होता है, परंतु उत्पादकता निम्न होता है। छुपी हुई बेरोजगारी भी इस प्रकार की कृषि के अंतर्गत देखा जाता है। बच्चों, कृषि के अन्य पद्धति वाणिज्यिक कृषि के बारे में अब हम लोग देखेंगे। वाणिज्यिक कृषि के मुख्य उद्देश्य पैदावार की बिक्री करना होता है। इस प्रकार की कृषि में पूंजी का अधिक निवेश किया जाता है। कृषि में वैज्ञानिक तौर तरीकों का प्रयोग किया जाता है। खेतों का आकार बड़ा होता है। रासायनिक खादों और कीटनाशकों एवं आधुनिक सिंचाई प्रणाली का उपयोग किया जाता है। पंजाब, हरियाणा और महाराष्ट्र के कुछ भागों में बड़े पैमाने पर वाणिज्यिक कृषि होती है। इसके अलावा बिहार, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु आदि में भी इस प्रकार की कृषि की जाती है। वाणिज्यिक कृषि के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के दालें, सब्जियां, गन्ना, तिलहन, चाय, केले, कॉफ़ी आदि की कृषि की जाती है। बच्चों, अब हम लोग रोपण कृषि के बारे में पढ़ेंगे। जब किसी एक फसल को बहुत बड़े भूभाग पर उपजाया जाता है तो उसे रोपण कृषि कहते हैं। रोपण कृषि वाणिज्यिक कृषि का ही विस्तृत रूप है। इस प्रकार की कृषि का भी मुख्य उद्देश्य अपने उत्पाद की बिक्री करना होता है। इस प्रकार की कृषि में पूंजी का अधिक निवेश किया जाता है। इसके अंतर्गत अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है। रोपण कृषि से मिलने वाला उत्पाद अक्सर उद्योगों में इस्तेमाल होता है। रोपण कृषि की सफलता में यातायात और संचार के विकसित साधन और अच्छे बाजार का हाथ होता है। रोपण कृषि के अंतर्गत चाय, कॉफ़ी, रबर, गन्ना, केला, नारियल आदि की कृषि की जाती है। रोपण कृषि असम, केरल, कर्नाटक, बिहार, तमिलनाडु आदि राज्यों में प्रमुखता से की जाती है। बच्चों, अब हम लोग भारत में कृषि की प्रणाली सस्य प्रारूप को देखेंगे। सस्य प्रारूप भारत में तीन सस्य ऋतुएं हैं, रबी, खरीफ और जायद। अब हम लोग एक एक करके सभी का अध्ययन करेंगे। रबी की फसलें जाड़े के मौसम में बोई जाती है। रबी की फसलों की बुवाई अक्टूबर से दिसंबर के बीच और कटाई अप्रैल से जून महीने के बीच होती है। गेहूं, बार्ली, मटर, चना, सरसों रबी के मुख्य फसल हैं। अब हम लोग खरीफ के बारे में देखेंगे। खरीफ की फसलें मानसून के आरंभ में बोई जाती है एवं अक्टूबर नवंबर महीने में काटी जाती है। धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, अरहर, मूंग, उड़द, मूंगफली और सोयाबीन मुख्य खरीफ फसल है। जायद ग्रीष्मकालीन फसलों को जायद फसल कहते हैं। यह रबी तथा खरीफ फसलों के बीच के समय में उत्पादित किया जाता है। तरबूज, खरबूजा, खीरा, सब्जियां और चारे की फसल इस दौरान उगाई जाती है।
बच्चों, अब हम लोग कृषि से संबंधित भूदान आंदोलन की चर्चा करेंगे। भूदान आंदोलन संत विनोबा भावे द्वारा संत उन्नीस सौ इक्यावन में आरंभ किया गया। यह एक स्वैच्छिक भूमि सुधार आंदोलन था। उनकी कोशिश थी कि भूमि का पुनर्वितरण सिर्फ सरकारी कानूनों के जरिए न होकर जन भागीदारी से इसकी इसकी सफल कोशिश की जाए। विनोबा जी का भूदान आंदोलन गांधी जी के विचारों से प्रभावित था। विनोबा जी गांधीवादी विचारों पर चलते हुए रचनात्मक कार्यों में लगे रहे। आंदोलन के शुरुआती दिनों में विनोबा भावे ने तेलंगाना क्षेत्र के करीब 200 गांवों की पदयात्रा की तथा उन्हें दान में 12,200 एकड़ भूमि मिली। इसके बाद यह आंदोलन उत्तर भारत में फैला। बिहार और उत्तर प्रदेश में इसका गहरा असर देखा गया था। मार्च 1956 तक दान के रूप में 40 लाख एकड़ से भी अधिक भूमि मिल चुकी थी। 1955 तक आते आते आंदोलन ने एक नया रूप धारण किया, जिसे ग्राम दान के रूप में पहचाना गया। बच्चों, विनोबा जी का भूदान आंदोलन निर्धन, विपन्न, अभावग्रस्त तथा अशिक्षित और पिछड़े हुए लोगों के लिए चलाया गया। उन्नीस सौ तिरासी में विनोबा जी को मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। विनोबा जी को सामुदायिक नेतृत्व के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय रेमन मैग्सेसे पुरस्कार मिला था। बच्चों, अब हम लोग भारत में उपजाए जाने वाले प्रमुख फसलों के बारे में जानेंगे। प्रमुख फसलें। भारत के अलग-अलग भागों में अलग-अलग प्रकार की फसलों का उत्पादन किया जाता है। भारत में लगभग इक्यावन प्रमुख खाद्य एवं अखाद्य फसलों का उत्पादन किया जाता है। खाद्य फसलों में धान, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, रागी एवं दालें प्रमुख है। अनाजों के अतिरिक्त फसलों में गन्ना, तिलहन, चाय, कॉफी एवं विभिन्न प्रकार के फलों एवं सब्जियों की कृषि प्रमुखता से की जाती है। अखाद्य फसलों में रबर, रेशेदार फसलें, कपास, जूट आदि प्रमुख है। बच्चों, अब हम लोग सभी फसलों के भौगोलिक परिस्थितियों का अध्ययन करेंगे। जैसे चावल की भौगोलिक परिस्थितियाँ। चावल हमारे देश की सबसे अधिक महत्वपूर्ण खाद्य फसल है, जिस पर भारत की आधी से अधिक आबादी निर्भर करती है। चीन के बाद भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश है। विश्व के 22% चावल क्षेत्र भारत में ही है, जबकि भारत के कुल कृषि भूमि के 23% भाग पर चावल बोया जाता है। चावल की कृषि के लिए औसत तापमान 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। चावल के लिए वर्षा 100 सेंटीमीटर से अधिक होना चाहिए। चावल के लिए उपजाऊ मिट्टी की आवश्यकता होती है। जलोढ़ मृदा, डेल्टाई मृदा तथा बाढ़ का मैदान इस प्रकार की कृषि के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है।
चावल की कृषि में श्रमिकों की काफ़ी आवश्यकता होती है। चावल के मुख्य उत्पादक राज्य पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, कर्नाटक, केरल, असम है। इसके अलावा भी देश के अन्य भागों में पंजाब, हरियाणा में चावल की कृषि प्रमुखता से की जाती है। पंजाब एवं हरियाणा में चावल की कृषि वाणिज्यिक कृषि के नाम से जाना जाता है। अब हम लोग गेहूँ के भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में जानेंगे। चावल के बाद गेहूँ हमारे देश की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है। भारत गेहूँ का विश्व में चौथा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। गेहूँ बोते समय तापमान 10 डिग्री सेल्सियस तथा पकते समय 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। गेहूँ के लिए 50 से 75 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। गेहूँ के लिए हल्की मृत्तिका मिट्टी, दोमट मिट्टी अधिक उपयुक्त मानी जाती है। गेहूँ की कृषि मुख्य रूप से पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में प्रमुखता से की जाती है, जहाँ देश के कुल उत्पादन का दो तिहाई गेहूँ उत्पादित किया जाता है। इसके अलावा बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान आदि राज्यों में भी गेहूँ प्रमुखता से बोया जाता है। बच्चों, अब हम लोग मोटे अनाज के बारे में पढ़ेंगे। मोटे अनाज को गरीबों का भोजन माना जाता है। इसके अंतर्गत ज्वार, बाजरा, मक्का और रागी की कृषि की जाती है। मोटे अनाज में पोषक तत्व भरपूर मात्रा में होता है। मोटे अनाज की कृषि वर्षा पर निर्भर रहती है। बच्चों, अब हम लोग सबसे पहले ज्वार के बारे में अध्ययन करेंगे। भारत में चावल और गेहूं के बाद तीसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है। ज्वार के लिए बहुत ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी की आवश्यकता नहीं होती है। ज्वार सिंचाई के लिए वर्षा आधारित होती है। महाराष्ट्र ज्वार उत्पादक राज्यों में प्रमुख है, जहां कुल उत्पादन का इक्यावन प्रतिशत ज्वार उत्पादित किया जाता है। अन्य उत्पादक राज्यों में कर्नाटक, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, उत्तर प्रदेश, राजस्थान तथा पंजाब है। बच्चों, अब हम लोग बाजरा के बारे में जानेंगे। बाजरा गरीबों का भोजन तथा पशुओं के लिए चारे के रूप में प्रयोग की जाने वाली प्रमुख फसल है। इसके लिए तापमान 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तथा वर्षा 40 से 50 सेंटीमीटर की आवश्यकता होती है। रेतीली भूमि बाजरे के लिए उपयुक्त मानी जाती है। गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक आदि प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। बच्चों, मोटे अनाजों में मक्का का भी महत्वपूर्ण स्थान है। मक्का भी एक प्रमुख मोटा अनाज है जिसमें ग्लूकोज एवं माड़ होता है। अतः यह गरीबों का भोजन तथा पशुओं को मोटा करने के लिए खिलाया जाता है। इसके लिए तापमान 21 डिग्री से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस तथा वर्षा 75 सेंटीमीटर की आवश्यकता होती है।
जलोढ़ मृदा इसके लिए सबसे उपयुक्त मानी जाती है। कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। बच्चों, अब हम लोग दलहन के बारे में पढ़ेंगे। दलहन दालों की कृषि को कहते हैं। दालें प्रोटीन का मुख्य स्रोत है। भारत में दालें किसी न किसी रूप में प्रत्येक क्षेत्र में और प्रत्येक राज्य में अवश्य खाई जाती हैं। दालें फसल चक्र का आधार भी है। दलहन खरीफ तथा रबी दोनों ही फसल ऋतुओं में उगाई जाती है। अरहर, उड़द, मूंग एवं मोठ खरीफ फसल है, जबकि चना, मटर, मसूर रबी फसल है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, बिहार, हरियाणा, आंध्र प्रदेश में दालों की कृषि प्रमुखता से की जाती है। भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में दलहन की कृषि का महत्वपूर्ण योगदान होता है। बच्चों, अब हम लोग तिलहन की कृषि के बारे में जानेंगे। तिलहन का मतलब तेलों की कृषि से संबंधित है। भारत में तिलहन व्यापारिक फसलों का समूह है। तिलहनों से निकाला गया तेल हमारे भोज्य पदार्थ का महत्वपूर्ण अंग है। तिलहनों में मूंगफली सबसे प्रमुख है। देश के कुल तिलहन का 50 प्रतिशत हिस्सा मूंगफली का होता है। मूंगफली का उत्पादन गुजरात, आंध्र प्रदेश तथा राजस्थान में प्रमुखता से किया जाता है। तिलहनों में सरसों एवं तोरिया का भी प्रमुख स्थान है, जो खासकर उत्तर एवं उत्तर पूर्व भारत में खपत किया जाता है। मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब इसके प्रमुख उत्पादक राज्य हैं। बच्चों, अब हम लोग गन्ने की कृषि के बारे में पढ़ेंगे। गन्ना एक रोपण कृषि है। भारत गन्ने की जन्मभूमि है। गन्ना बांस की प्रजाति का एक पौधा है, जिससे मीठा रस निकलता है, जिसका प्रयोग चीनी, खांड तथा गुड़ बनाने में किया जाता है। यह एक उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय फसल है। इस फसल के लिए उपयुक्त तापमान 20 डिग्री सेल्सियस से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस है। गन्ने के लिए कम से कम 100 सेंटीमीटर वर्षा से अधिक की आवश्यकता होती है। गहरी दोमट मिट्टी जिसमें जल का बहाव भली भांति होता है, उत्तम माना जाता है। गन्ने का फसल 10 से 12 महीने में तैयार हो जाता है। गन्ने का प्रमुख उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, हरियाणा, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश आदि है। बच्चों, अब हम लोग पेय फसलों के बारे में पढ़ेंगे। पेय फसल क्या होता है? पीने योग्य फसल, जैसे चाय और कॉफ़ी। तो सर्वप्रथम हम लोग इस चाय के बारे में देखेंगे। बच्चों, अब हम लोग प्रमुख पेय फसलों के बारे में जानेंगे। पेय फसलों में चाय और कॉफ़ी प्रमुख है। तो सबसे पहले हम लोग चाय की कृषि के बारे में जानेंगे। चाय की खेती रोपण कृषि का प्रमुख उदाहरण है। भारत चाय का विश्व में प्रमुख उत्पादक देशों में से एक है।
चाय उष्ण तथा उपोष्ण कटिबंध का पौधा है। चाय के लिए तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस होनी चाहिए। इस फसल के लिए वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक की आवश्यकता होती है। चाय की कृषि के लिए गहरी, सुप्रवाहित, उर्वर मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है। चाय की कृषि में श्रमिकों का अत्यधिक महत्व होता है क्योंकि चाय एक श्रम प्रधान कृषि है। चाय की कृषि असम, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल, हिमाचल प्रदेश, मेघालय, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा आदि राज्यों में की जाती है। बच्चों, अब हम लोग दूसरे पेय पदार्थ फसल कॉफ़ी के बारे में जानेंगे। चाय की भांति कॉफ़ी भी एक प्रमुख पेय फसल है। कॉफ़ी की तीन किस्में होती हैं, जिसमें अरेबिका भारत में प्रमुखता से उगाई जाती है। कॉफ़ी की कृषि के लिए 15 डिग्री सेल्सियस से 30 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। इस फसल के लिए वर्षा 150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर के बीच होनी चाहिए। लोहा एवं चूना युक्त मिट्टी इस फसल के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। भारत में कॉफ़ी का प्रमुख उत्पादक राज्य कर्नाटक, केरल एवं तमिलनाडु है। बच्चों, आज हम लोगों ने भारतीय कृषि का अध्ययन किया। इसके अंतर्गत हमने देखा कि भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग प्रकार के कृषि प्रणाली अपनाई जाती है, जिनमें प्रमुख है प्राचीन जीवन निर्वाह कृषि, गहन जीवन निर्वाह कृषि, वाणिज्यिक कृषि, रोपण कृषि एवं इसके अंतर्गत आने वाले विभिन्न फसलों के बारे में जाना, जैसे चावल, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा आदि फसलों की भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में सीखा। बच्चों, अब हम लोग इस पाठ के अब अगले भाग में बागवानी फसलों के बारे में जानेंगे, साथ ही अखाद्य फसलों के बारे में जानेंगे, जैसे रबर, कपास, जूट आदि के बारे में पढ़ेंगे। साथ ही हम लोग संस्थागत सुधार, प्रौद्योगिकी सुधार एवं वैश्वीकरण का भी अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।